Hi guys, welcome to my channel Ethical Harsh. So guys, इस video में हम flowchart करेंगे, एक नंबर लेंगे यूजर से और वो चेक करेंगे क्या वो Fibonacci list में है या नहीं। तो इससे पहले वाली video में आपको Fibonacci नंबर्स बता चुका हूँ क्या होते हैं, उसके ऊपर पूरा flowchart कर लिया हमने, उसमें कॉन्सेप्ट भी समझ लिया। तो अगर आपने नहीं देखी तो सबसे पहले आप वो देखो, फिर आपको ये वाली video समझ आएगी और इसका flowchart तो बहुत ईजिली समझ आ जाएगा। तो हम शुरू करते हैं। तो हमने स्टार्ट किया, यहाँ से हमारा टर्मिनेटर है, यहाँ से हम प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं। रीड किया एन। अब एन मान लो मैं ले लेता हूँ, एन गाइज मैं ले लेता हूँ फाइव। तो मैंने एक यूज़र से नंबर ले लिया, उसमें मैंने वैल्यू एंटर कर ली फाइव की। मुझे फाइव चेक करना है क्या वो Fibonacci list में आता है या नहीं आता। तो ठीक है, और यहाँ पे हमने x और y दो वेरिएबल ले लिए। X हमारा ज़ीरो से इनिशियलाइज कर दिया, y को वन से इनिशियलाइज कर दिया। फिर अब कंडीशन चेक हो रही है कि is x is less than n, x n से लेस है, बिल्कुल है ज़ीरो, एन, एन की वैल्यू फाइव है, उससे छोटा है। अगर है तो z equals to x plus y कर दो। तो z यहाँ पे एक और वेरिएबल लेना है, उसको x प्लस वाई कर दो, x प्लस वाई वन हो गया। और जो x इक्वल्स टू वाई कर दो, x की वैल्यू y के बराबर कर दो, जो y में वन था तो वो हमने अब x में कर दिया, और z की वैल्यू जो थी वो हमने y में कर दी। तो z की वैल्यू ऑलरेडी वन थी तो हमने यहाँ पे वन कर दी। फिर यहाँ पे गए, फिर से चेक हुआ is x is less than n, बिल्कुल x जो है वो n से छोटा है, और n से छोटा है तो फिर हमने क्या किया, फिर से हमने z equals to x plus y कर दिया। Z को हमने x क्या है वन और y क्या है वन, z को हमने कर दिया टू। उसके बाद x इक्वल्स टू वाई कर दिया, तो x में आ, x आ, मतलब y की वैल्यू जो है वो x में डाल दी वन, और जो z की वैल्यू है टू वो डाल दी हमने y में, तो इसको काटा हमने यहाँ डाल दी टू। फिर से लूप चला, फिर चेक हुआ is x is less than n, बिल्कुल वन छोटा है फाइव से। तो फिर हमने क्या किया, फिर हमने z equals to x plus y कर दिया, z को हमने काट दिया और x plus y two plus one three कर दिया, यहाँ पे आए हमने थ्री कर दिया। और y की जो वैल्यू है x में डाल दी, y की वैल्यू टू है वो हमने डाल दी x में, x हो गया टू, और जो z की वैल्यू वो डाल दी y में, z की वैल्यू है थ्री वो डाल दी हमने y में थ्री। फिर से लूप चला, फिर आया is x is less than n, बिल्कुल x जो है वो फाइव से n से छोटा है टू से, तो फिर हमने क्या किया x प्लस वाई कर दिया, x plus y two plus three five, और z जो है वो x प्लस वाई हो गया, और x इक्वल्स टू वाई, तो y की वैल्यू क्या थी थ्री, वो आ गई इसके अंदर थ्री, और फिर जो z की वैल्यू थी वो आ गई y में, z की वैल्यू थी फाइव वो आ गई y में y। अब यहाँ पे फिर से लूप चला, फिर से चेक हुई condition three is less than five, बिल्कुल है थ्री फाइव से छोटा, तो फिर z equals to x plus y कर दिया, तो x प्लस वाई z हो गया हमारा एट, और x इक्वल्स टू वाई, तो y की वैल्यू क्या थी फाइव, फाइव आ गई हमारी x के अंदर, और y इक्वल्स टू z, तो z की वैल्यू क्या थी एट, वो आ गई y के अंदर। अब फिर लूप चला, फिर आया is x is less than n, तो x जो है फाइव आप ध्यान से समझना, x is less than n, n क्या है 5, तो क्या 5 5 से छोटा है? बिल्कुल नहीं, 5 तो 5 के इक्वल है ना, छोटा तो नहीं है। जैसे ही नो हुआ, फिर अब यहाँ पे हमारा मेन दूसरा सेक्शन शुरू होगा जिसमें हम चेक करेंगे is x is equals to equals to n, जो हमारा x आया है 5, वो हम चेक कर रहे हैं कि वो 5 के इक्वल है, 5 5 के इक्वल है, बिल्कुल है, तो प्रिंट कर दो फिबो, मतलब Fibonacci. फिर मैंने तो ये शॉर्ट फॉर्म में लिखा हुआ है, बस आप समझ जाना कि Fibonacci मतलब कि ये नंबर जो है Fibonacci list में है। अगर मान लो ये 6 होता तो क्या ये नंबर फिबो और यहाँ पे x हो जाता 8, फिर ये चेक करते कि eight is less than n, मतलब 8 जो है वो 6 से छोटा नहीं आता, ठीक है, नहीं आता, वो हो जाता नो। यहाँ आके फिर हम चेक करते इन दो वैल्यू को कंपेयर करते कि x जो है 8 इक्वल टू इक्वल टू 6 है और ये आता नो, क्योंकि 8 6 के इक्वल नहीं है, तो ये Fibonacci list में नहीं होता। तो ये कॉन्सेप्ट था गाइज, इसको आप अपने हिसाब से एक बार ड्राई रन करना अलग-अलग वैल्यूज़ पे, तो आपको और अच्छे से समझ आएगा। और ये सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए है, इसके आ, आ, ये सिर्फ आपके कॉन्सेप्ट अच्छे कर देगा। और इसके बाद से हम आ, अपनी programming स्टार्ट करेंगे Python में इंट्रोडक्शन। तो ये हमारा लास्ट flowchart था, इसके बाद से हमारी थोड़ी programming स्टार्ट होगी। तो आपके अगर आपने सारी वीडियोस मेरी कंप्लीट देखी flowchart की, तो आपके कॉन्सेप्ट बहुत सही से अच्छे से मतलब बिल्डअप होने स्टार्ट हो गए होंगे और आपको समझ आ गया होगा कि आ, काम ये आ, मतलब लॉजिक कैसे हमारे अच्छे हो सकते हैं। सो गाइज अगर आपका कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हो।
Thanks for watching my video. Please subscribe my channel for more videos and press bell icon button for new notification.